हेलो दोस्तों, महिंद्रा ने mahindra treo का एक नया वर्जन लॉन्च कर चुका है Metal Body के साथ। वैसे mahindra treo के अंदर कोई ना कोई चेंजेस करके हर साल एक नया मॉडल को लॉन्च करते रहता है। तो इस साल यानी 2024 में लॉन्च हुआ Metal Body treo के बारे में डिटेलली इस वीडियो के अंदर जानेंगे। जानने से पहले Shabu Wheels में आपका बहुत बहुत स्वागत है। चैनल में पहली बार है तो चैनल को जरूर Subscribe कर लेना, वीडियो पसंद आती है तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए। तो चलिए बिना देरी करते हुए जानते हैं Metal Body वाले treo plus के स्पेसिफिकेशन और Metal Body से क्या फायदे हैं और फाइबर बॉडी यानी प्लास्टिक बॉडी के साथ क्या नुकसान आता है, सब कुछ डिटेल में जानते हैं। दोस्तों, महिंद्रा ने अभी तक mahindra treo के अंदर काफी मॉडल्स लॉन्च कर चुके हैं। पहले mahindra treo लॉन्च हुआ था, उसके बाद mahindra treo plus के नाम से लॉन्च हुआ था, जिसके अंदर भी हमें दो वेरिएंट देखने को मिल रहे थे। एक तो सॉफ्ट टॉप के साथ मिल रहा था और एक हार्ड टॉप के साथ देखने को मिल रहा था। अभी जो मॉडल लॉन्च हुआ है इसके अंदर हमें Metal Body मिलने वाली है और साथ ही साथ सॉफ्ट टॉप मिलने वाला है। और इसके अलावा भी ये metal version mahindra treo plus भी हमें एल फाइव एम कैटेगरी में तीन पैसेंजर और एक ड्राइवर सिटिंग कैपेसिटी के साथ मिलती है। अगर हम इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात की जाए तो पहले जो मॉडल आ रहे थे treo, treo plus, ये दोनों भी मेटल से बनी हुई चेसी के अंदर एसएमसी प्लास्टिक बॉडी पैनल मिल रहे थे, जो कि एक हार्ड प्लास्टिक होता था उसके साथ मिल रहा था। लेकिन इस बार 2024 का जो ट्रियो मॉडल है जिसके अंदर चेसी भी मेटल की होने वाली है और साथ ही साथ बॉडी पैनल जो है वो भी मेटल से ही मिलने वाले हैं। और इसके अलावा इसकी परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो mahindra treo plus को हम 55 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड तक भगा सकते हैं। और इस स्पीड को देने के लिए इसके अंदर जो मोटर लगी है उससे हमें पीक पावर 8 किलोवाट की मिलने वाली है और 42 एनएम का टॉर्क मिलने वाला है। और इसके साथ साथ हमें mahindra treo plus के अंदर 12.45 डिग्री का ग्रेडेबिलिटी मिलता है। और इसके अलावा mahindra treo plus के अंदर मिलने वाला range की बात की जाए तो 167 किलोमीटर का सर्टिफाइड range मिलता है, but real world driving range जो है 150 किलोमीटर का मिलता है mahindra treo plus के अंदर। और इस range को देने के लिए और मोटर को पावर प्रोवाइड करने वाली बैटरी की अगर बात की जाए तो mahindra treo plus के अंदर 10.24 किलोवाट आवर की लिथियम आयन 48 वोल्टेज वाली बैटरी दी जा रही है, जिसको चार्ज करने के लिए आप बोर्ड चार्जर दिया जा रहा है, जिसको लगा कि आप घर में चार्ज करेंगे तो लगभग साढ़े चार घंटे तक आप वो फुल चार्ज कर सकते हो। वैसे कंपनी की तरफ से तो बताया जा रहा है चार घंटे बीस मिनट के अंदर फुल कर सकते हैं, लेकिन उसके अंदर भी प्लस आर माइनस टेन मिनट्स ऐड किए हैं, यानी लगभग साढ़े चार घंटे के अंदर आप फुल कर सकते हो। और इस परफॉर्मेंस के अलावा mahindra treo plus के लिए कंपनी से मिलने वाला सपोर्ट यानी वारंटी की अगर बात की जाए तो तीन साल या एटी थाउजेंड किलोमीटर पे वारंटी दी जा रही है। वैसे कंपनी पांच साल या वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर पे वारंटी को प्रमोट कर रही है, लेकिन यहाँ पे आप ध्यान देने वाली बात यह है कि तीन साल और एटी थाउजेंड किलोमीटर जो है वो आप Auto Rickshaw लेते ही आपको फ्री में कंपनी वो सर्विस प्रोवाइड करती है, लेकिन बाकी के दो साल और चालीस हजार किलोमीटर का जो वारंटी है वो एक्सटेंडेड वारंटी होने वाली है, जिसके लिए आप कंपनी को कुछ पैसा देके खरीदना होता है। तो ये बात ध्यान में रख लेना। फिर आप जैसे ही खरीदेंगे आपको तीन साल की वारंटी खत्म होने के बाद आप बोलेंगे पांच साल की वारंटी दावा किया था, तो वहां पे डॉट आपको बता के बताएंगे कि ये स्टैंडर्ड वारंटी जो है वो तीन साल 80,000 किलोमीटर पे है। एक्सटेंडेड वारंटी को मिलाकर फाइव इयर्स और वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड किलोमीटर होने वाली है, तो ये बात को ध्यान में रख लेना। और इस वारंटी और इस परफॉर्मेंस के साथ तो mahindra treo plus metal body का एक शोरूम प्राइस देखा जाए तो थ्री लाख फिफ्टी एट थाउजेंड से शुरू हो रही है और सॉफ्ट टॉप का जो treo plus था उसकी जो प्राइस है वो थ्री लाख फोर्टी फोर थाउजेंड से शुरू हो रही थी, जिसके अंदर दो वेरिएंट आ रहे थे, एक सॉफ्ट टॉप और एक हार्ड टॉप, तो प्राइस डिफरेंट होने वाला था। लेकिन Metal body के अंदर मे भी ये सॉफ्ट टॉप के साथ ही मिलने वाली है, क्योंकि हार्ड टॉप तो Metal body में इन्होंने कहीं पे भी मेंशन नहीं किया है। तो दोस्तों ये था महिंद्रा की तरफ से 2024 में लॉन्च हुआ mahindra treo plus metal body electric auto rickshaw के परफॉर्मेंस। तो दोस्तों आप बात करते हैं प्लास्टिक, जो कि हार्ड प्लास्टिक है, उस बॉडी पैनल के साथ आने वाले Electric Auto Rickshaw के नुकसान के बारे में। हालांकि ये कंपनी की तरफ से इसको फायदा ही होता है, लेकिन जो खरीदता है उसके लिए नुकसान होते हैं। कैसे, मैं अभी आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। कंपनी की तरफ से अगर हम हार्ड प्लास्टिक अगर लगाया जाता है Electric Auto Rickshaw या इलेक्ट्रिक व्हीकल में, तो उसका बॉडी वेट जो ग्रॉस व्हीकल वेट है वो कम होता है, तो जिससे मोटर की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ज्यादा होती है और range भी ज्यादा मिलने के चांसेस होते हैं। लेकिन अगर हम एज ए ओनर बात की जाए तो कितने भी हार्ड प्लास्टिक होंगे उसकी ड्यूरेबिलिटी जो है वो मेटल की इतनी नहीं होती है। 2018 में mahindra treo SMC body panel के साथ लॉन्च किया था और कंपनी काफी अच्छा ड्यूरेबिलिटी भी बताई थी इस बॉडी पैनल का। लेकिन जब शुरुआत में इस Auto Rickshaw को खरीदने वाले ओनर जो है अभी कंप्लेंट कर रहे हैं, इसकी जो बॉडी है वो डैमेज होना शुरू हो गई है और मार्केट में इसको रिपेयर करने के कोई भी शॉप्स अभी मौजूद नहीं है। अगर होंगे भी तो लोकली अभी उतना डेवलपमेंट नहीं हुआ है जो कि आसानी से जाके हम रिपेयर करवा सकते हैं। और इसके अलावा भी अगर लॉन्ग टाइम इसकी लाइफ साइकिल भी खत्म हो गई है Electric Auto Rickshaw की जो प्लास्टिक बॉडी पैनल के साथ आती है, तो उसको हम स्क्रैप में डाल के उससे कोई भी पैसा भी एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि प्लास्टिक का क्या रेट होता है, ज्यादा नहीं देते हैं। और उसके अंदर प्लास्टिक में भी डिफरेंट टाइप के प्लास्टिक होते हैं, जिसके अंदर कई प्लास्टिक टाइप के तो स्क्रैप वाला भी नहीं खरीदता है। तो लॉन्ग टाइम में जो हार्ड प्लास्टिक या कोई भी प्लास्टिक हो उस, उसके फायदे जो है वो कमी होते रहते हैं। अदर हैंड हम अगर अब Metal body की बात की जाए तो Metal body की जो ड्यूरेबिलिटी है वो काफी लंबी होती है, कोई भी डैमेज भी आ जाती है तो उसको लोकल शॉप में ही वेल्डिंग शॉप में जाके वेल्डिंग करा के उसको रिपेयर भी करवा सकते हैं। और लॉन्ग टाइम में उसकी लाइफ टाइम भी खत्म हो गई है व्हीकल की, तो उसको स्क्रैप में बेच के भी हम पैसा कमा सकते हैं। ये तो मैंने खुद ही एक्सपीरियंस किया हूं। मैं 10 या 12 साल की पुरानी Auto Rickshaw लिया था चौबीस हजार में और उसको पूरे एक साल तक चलाया था और एक साल के बाद उसको स्क्रैप में बेचा था। स्क्रैप में कितने में बेचा था? सत्रह हजार में बेचा था। तो एक साल का तो मेरे को पैसा बच गया, बस पांच हजार के नुकसान में उसको सेम पैसा फिर मेरे को मिल गया है। तो मेटल से यही फायदा है, लॉन्ग टाइम में भी इससे फायदा उठा सकते हैं। पूरा उसके मौत भी हो जा रही है तो उससे कुछ ना कुछ फायदा हासिल होता है हमें मेटल के साथ, लेकिन प्लास्टिक के साथ ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। तो इसी कमी को महिंद्रा ने पूरी कर चुका है, तो बहुत ही अच्छी बात है। तो Mahindra की वैसे ही पूरे इंडिया में नंबर वन सेल हो रही है, तो Metal Body के साथ आ रही है तो काफी अच्छा सेल्स देखने को मिल सकती है इन फ्यूचर में। और इसके अलावा एक कमी और रह गई है mahindra treo के अंदर, जो कि है ऑनबोर्ड चार्जर। ऑनबोर्ड चार्जर देना चाहिए था, लेकिन ऑफबोर्ड चार्जर पे ही टिका हुआ है। वैसे Mahindra जो है वो treo के अंदर हर साल छोटे मोटे चेंजेस करके नया वर्जन नया मॉडल को लॉन्च करते रहता है, जैसे कि एप्पल करता है अपने आईफोन में, उसी तरह से Mahindra अपने treo के अंदर कर रहा है। तो मैं भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं 2025 में ऑनबोर्ड चार्जर के साथ mahindra treo को। और इसके अलावा परफॉर्मेंस के हिसाब से mahindra treo काफी अच्छा परफॉर्मेंस प्रोवाइड कर रहा है, तो उसी परफॉर्मेंस को हर मॉडल के अंदर कंटिन्यूएशन रखा गया है Mahindra की तरफ से। तो दोस्तों ये थी Mahindra की तरफ से आने वाली mahindra treo plus metal body electric auto rickshaw का डिटेल वीडियो। उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो लाइक एंड शेयर करना मत भूलिए, और इसी तरह के Electric Auto Rickshaw के Videos देखने के लिए चैनल को जरूर Subscribe करके रख लेना। तो मिलते हैं बहुत जल्द एक और नई Electric Auto Rickshaw के वीडियो के साथ। Until then bye bye and see you soon.